हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 3.4 Matrices का क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 15, 16, 17 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बड़े अच्छे से करने हैं क्योंकि ये थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स के ऊपर इनवर्स फाइंड आउट करना है। क्या क्वेश्चन है? Using elementary transformation find the inverse of matrices. हमें ऑपरेशंस परफॉर्म करके गिवन मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे? सबसे पहले हम जो ये मैट्रिक्स हमें दे रखी है उसको क्या कर लेंगे, हम लेट कर लेंगे। Let the given matrix equal to A matrix. ठीक है, अब आपको इनवर्स का निकालने का फॉर्मूला पता है क्या होता है, A is equal to I of A. A क्या है? गिवन मैट्रिक्स जो भी हमें दे रखी है, लिख लो उसको 1 3 minus two minus three zero minus five two five zero is equal to I क्या होती है? आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ये थ्री बाई थ्री की है तो 1 0 0 0 1 0 0 0 1 into में ए मैट्रिक्स। इतनी बात क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें क्या करना है, ऑपरेशंस लगाने हैं रोज या कॉलम पे किसी एक पे, और इस वाली लेफ्ट हैंड साइड मैट्रिक्स को हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना है। ठीक है, सबसे पहले मैं ट्रिक बताऊं आपको क्या है इसकी ट्रिक, कोई टीचर नहीं बताता। सबसे पहला काम क्या है, यहां पे देखो फर्स्ट वाला एलिमेंट हमारा वन होना चाहिए, वन तो है यहां पे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर क्या करो, इनको जीरो करने की ट्राई करो, ऐसे ऑपरेशन लगाओ कि ये जीरो बन जाए। ठीक है, ऐसे स्टेप वाइज चलोगे आपका क्वेश्चन इजीली हो जाएगा। तो यहां पे क्या करूं मैं, ये सेकंड वाली रो है, इसको जीरो बनाना है मुझे, क्या कर सकता हूं मैं यहां पे are to के ऊपर ऑपरेशन लगाया मैंने, क्या R two plus three of R one. ठीक है, अगर मैं इस वाली में इसका थ्राइस करके ऐड कर दूं तो ये जीरो बन जाएगा, बिल्कुल इजी है। और एक ऑपरेशन और साथ में लगा लेता हूं मैं थर्ड वाली रो पे, इसको आगे नेक्स्ट स्टेप में भी लगा सकते हो, चलो नेक्स्ट में ही लगा लेंगे, कंफ्यूज मत हो। इसको ऑपरेशन लगाओ, ध्यान से देखो हमारे पास क्या बन गया, R two goes to R two plus three R one. तो पहली रो को तो हम एज it is लिख लेंगे one three minus two. Second वाले पे आ जाओ, यहां पे are to की वैल्यू क्या रखेंगे, माइनस थ्री प्लस में थ्री इंटू आर वन की वैल्यू वन, तो थ्री माइनस थ्री क्या हो गया, जीरो। फिर यहां पे आ जाओ zero plus three of three, तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरा नाइन, और यहां पे क्या आ जाएगा माइनस का इलेवन, और थर्ड वाली रो को रखो fix two five zero. Same operation यहां लगा दो बच्चों, first row as it is, second पे आ जाओ, यहां पे क्या हो जाएगा zero plus three of one three हो गया, ये वन रहेगा, ये जीरो, ये zero zero one into A, ये आ गया मेरे पास। ठीक है, अब क्या करें, हम थर्ड वाली रो पे पहुंच जाओ, इसको जीरो बनाना है। इसको जीरो बनाने के लिए सिंपल सा काम है, ऊपर वाली फर्स्ट रो को टू से मल्टीप्लाई करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो, क्योंकि टू माइनस टू जीरो हो जाएगा। तो बस यही काम करेंगे, क्या ऑपरेशन होगा आर थ्री के ऊपर, R three minus two R one. ऊट पटांग ऑपरेशन नहीं लगाने, कंफ्यूज होने वाले नहीं लगाने, बिल्कुल सिंपल ऑपरेशन। यहां पे क्या करना है, हमने थर्ड रो में से ऊपर वाली को टू से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करना है। तो क्या बनेगी हमारे पास मैट्रिक्स, वो देख लो बस। पहली टू रोज हमारी सेम रहेंगी, वन थ्री माइनस टू, फिर जीरो नाइन माइनस इलेवन। इसके ऊपर आ जाओ बच्चों, यहां पे टू रखा, two minus two into R one की वैल्यू क्या है वन, तो टू माइनस टू क्या हो जाएगा जीरो। यहां पे फाइव माइनस सिक्स क्या हो जाएगा माइनस वन, और यहां पे क्या हो जाएगा मेरे पास zero minus of minus two का ये हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा प्लस का। अब राइट हैंड साइड पे आ जाओ। ये थोड़ी सी हेल्प करने के लिए है, प्रैक्टिस तो आपको खुद से ही करनी है, कहीं ये सोचो कि सर याद कर लेंगे इन ऑपरेशंस को, ये बस जस्ट प्रैक्टिस के लिए है, मैं हेल्प बता रहा हूं आपको किस तरीके से करनी है। फर्स्ट टू रोज फिक्स रहेंगी वन जीरो जीरो, क्योंकि उनके ऊपर कोई भी ऑपरेशन नहीं लगा है। थर्ड वाली पे लगा है, जीरो माइनस ऑफ टू करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा minus two, zero of zero क्या रहेगा जीरो, और यहां पे रहेगा वन ही रहेगा इंटू में ए। ये आ गई मेरे पास। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप पे ऊपर पहुंच जाओ, इसको जीरो बनाना है अब हमें, ये तो वन आ चुका हमारे पास, वन के बाद इसको जीरो बनाना है। इसको जीरो कैसे बनाएंगे हम, नीचे वाली रो को, इस वाली को, थर्ड वाली को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो और ऊपर वाली में ऐड कर दो। इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री हो जाएगा, minus three plus three zero बन जाएगा, है ना सिंपल ऑपरेशन। तो क्या ऑपरेशन लगेगा यहां पे, यहां पे हम ऑपरेशन लगा देंगे R one goes to R one plus three R three. देखो भाई क्या बनेगा, R one goes to R one plus three R three. R one क्या है यहां पे वन, तो यहां पे हमारा क्या रहेगा वन ही रहेगा। यहां पे थ्री माइनस थ्री क्या हो जाएगा हमारा जीरो, फिर क्या आ जाएगा माइनस टू, फोर की थ्री से मल्टीप्लाई ट्वेल्व माइनस टू क्या हो जाएगा टेन। बाकी रो हमारी सेम रहेंगी zero nine minus eleven, zero minus one और four. Same operation right hand side लगा दो, ये क्या बन जाएगा हमारा one minus of minus two क्या हो जाएगा, ये मेरा फाइव हो गया माइनस का, फिर मेरे पास क्या आ जाएगा जीरो और फिर थ्री, बाकी रो हमारी सेम रहेंगी three one zero minus two zero one into में ए, ये आ गया। अब नेक्स्ट ऑपरेशन पे चलो भाई, फिर इसको क्या करना है हमें वन बनाना है, इसको क्या बनाना है इसको वन। वन बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, देखो अगर इस वाली रो को मैं एट से मल्टीप्लाई कर दूं माइनस एट हो जाएगा और इसमें ऐड कर दूं नाइन माइनस एट क्या हो गया वन बन गया ना, बस लगा दो ऑपरेशन। Are to पे ऑपरेशन क्या लगेगा R two plus eight R three, देखो क्या बना। एक एक स्टेप पे चलते रहोगे ना, बारी बारी एलिमेंट एलिमेंट पे अपने आप सोल्व होता रहेगा। फर्स्ट रो हमारी फिक्स रहेगी वन जीरो टेन, क्योंकि उसके ऊपर कोई ऑपरेशन नहीं। इस पे आ जाओ, zero plus eight times of zero, ये जीरो ही रहेगा। यहां पे nine minus eight times of one क्या हो जाएगा हमारा वन आ गया। यहां पे माइनस का इलेवन प्लस में eight into four, eight four जा थर्टी टू और इलेवन गया तो हमारा ये क्या आ गया मेरा थर्टी टू में से इलेवन गया तो ट्वेंटी वन आ गया। यहां पे ये फिक्स रहेगा zero minus one four. Right hand side पे भी ऑपरेशन लगा दो, First row fix minus five zero three, यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री एट टू जा सिक्सटीन, एक सिक्सटीन में से थ्री गया तो माइनस का थर्टीन, फिर वन, फिर एट, यहाँ पे माइनस टू जीरो और one into A. Clear? Next step, next में क्या करना है हमें, अब हमें इस एलिमेंट को जीरो करना है। इसको जीरो करने के लिए क्या करूं मैं, आर थ्री के ऊपर ऑपरेशन लगाऊंगा क्योंकि ये थर्ड रो है, इसमें are to को ऐड कर दूंगा बस, R three plus R two, देखते हैं क्या बनेगा। अब आर थ्री के ऊपर ऑपरेशन लग रहा है तो R one R two fix रहेंगी, one zero ten zero one twenty one. इस पे आ जाओ, जीरो प्लस जीरो क्या हो गया zero, minus one plus one क्या हो गया जीरो, फोर और ट्वेंटी वन क्या हो गया मेरा ट्वेंटी फाइव। सेम ऑपरेशन यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड रो फिक्स रखो, minus five zero three minus thirteen one और एट, माइनस टू और माइनस थर्टीन क्या हो गया माइनस का फिफ्टीन, जीरो और वन वन हो गया, एट और वन नाइन हो गया इंटू में ए। कुछ कुछ सिंप्लीफाई हो गया हमारा। अब नेक्स्ट ऑपरेशन क्या लगाएं हम, नेक्स्ट ऑपरेशन में मुझे इसको वन बनाना है। इसको वन कैसे बना सकते हैं हम, ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर दे पूरी की पूरी रो को। देखो यहां पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करने पर, इसके ऊपर इफेक्ट आएगा। ये थर्ड रो है तो R three goes to R three by twenty five. अपनी मर्जी से लगाते रहो ऑपरेशन, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। ऊपर वाली दोनों row same, one zero ten zero one twenty one zero zero twenty five को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे वन बन गया। सेम एज इट इज इधर आ जाओ, पहली दो row same, minus five zero three minus thirteen one eight minus fifteen को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे तो मेरे पास क्या आ जाएगा माइनस का थ्री बाई फाइव, यहाँ पे वन बाई ट्वेंटी फाइव और इस तरफ क्या आ जाएगा nine by twenty five into में ए। अब इसके नेक्स्ट पेज पे ऑपरेशन देखते हैं। ये आ गया मेरे पास। अब देखो बच्चों, हमें इसको क्या करना है, जीरो बनाना है। इसको जीरो कैसे बना सकता हूं मैं, थर्ड वाली रो को टेन से मल्टीप्लाई करके ऊपर वाली में से सब्ट्रैक्ट कर दो। तो क्या करना पड़ेगा मुझे, R one goes to R one minus ten R three. इसको भी जीरो बनाना है, ये कौन सी रो है, सेकंड रो, तो इसके ऊपर ऑपरेशन क्या लगा दूंगा मैं, R two goes to R two minus twenty one R three. दो ऑपरेशन इकट्ठे लगा दिए मैंने। ध्यान से देखो, पहले फर्स्ट वाले ऑपरेशन पे चलो, R one minus ten R three, R one की वैल्यू वन रखें, one minus ten of zero तो वन ही रहेगा, ये हमारा जीरो ही रहेगा। यहां पे देखो ten minus ten into R three की वैल्यू वन, तो टेन माइनस टेन क्या हो गया जीरो, हो गया फर्स्ट ऑपरेशन कंप्लीट। अब are to के ऊपर भी लगाया है, दो ऑपरेशन इकट्ठे भी लगा सकते हैं अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो। Are to में क्या किया मैंने, are to में से twenty one of R three subtract किया है, तो जीरो माइनस जीरो जीरो ही रहेगा ये तो। यहां पे one minus twenty one of zero क्या रहेगा हमारा, वन ही रहेगा। यहां पे देखो ट्वेंटी वन रखी are to की value minus twenty one into R three की वैल्यू क्या है वन, तो ट्वेंटी वन माइनस ट्वेंटी वन क्या हो गया जीरो, और थर्ड रो हमारी बन गई ना आइडेंटिटी मैट्रिक्स। सेम ऑपरेशन हम यहां लगा देंगे। यहां पे क्या हो जाएगा, पहले माइनस फाइव ऑफ, पहले माइनस फाइव पुट किया, minus ten into R three की वैल्यू क्या है हमारे पास, यहां पे माइनस का थ्री बाय फाइव, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, minus five plus thirty by five. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे फाइव फाइव जा क्या हो गया ट्वेंटी फाइव, थर्टी में से ट्वेंटी फाइव गया तो हमारा फाइव बाई फाइव, मतलब कट के क्या आ गया वन। ऐसे सिंप्लीफाई करना है। नेक्स्ट जीरो यहाँ पे है हमारे पास, आर वन की value zero minus ten of one by twenty five, इसको सिंप्लीफाई करेंगे आ जाएगा माइनस का टू बाई फाइव। नेक्स्ट आ जाएगा माइनस का थ्री बाई फाइव। फिर आ जाओ सेकंड रो पे, ये ऑपरेशन लगाना है। यहाँ पे क्या आ जाएगा मेरे पास माइनस का टू बाई फाइव सिंप्लीफाई करके, यहाँ पे फिर आर टू की वैल्यू वन रखेंगे, one minus twenty one of R three रखेंगे तो ये क्या आ जाएगा one by four by twenty five. फिर हमारा आ जाएगा नाइन, ये आ जाएगा इलेवन बाई ट्वेंटी फाइव, और थर्ड रो रहेगी हमारी फिक्स, माइनस का three by five, one by twenty five और nine by twenty five into में ए। ठीक है, क्लियर हो गया, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बस ऑपरेशन में वैल्यू परफॉर्म पुट करनी है अपनी। अब ये क्या आ गया मेरे पास इनवर्स, तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स ये इस तरफ आएगा, तो A inverse is equal to this, और A inverse is equal to क्या हो गया मेरे पास, ये जो रिजल्ट आया है वन माइनस का टू बाई फाइव माइनस का three by five minus two by five minus three by five four by twenty five one by twenty five eleven by twenty five और nine by twenty five. This is the inverse और दिस इज द आंसर। ठीक है, ऑपरेशन आपको लगाने आ गए हैं, थोड़ा सा अपना दिमाग यूज करना है। मैंने आपको ट्रिक बता दी, कहीं भी नहीं घुसना है, बारी बारी स्टेप वाइज चलना है अपनी मैट्रिक्स को आइडेंटिटी बनाने के लिए। कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.